हाई फ्रिंट स्राधास लाइब स्टैन में आका सुसागत है आज हम बनाने जारें ब्रेड की रसमलाई जो किचन की कम समान से बन जाती है तो चली इसको बनाना स्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने एक गिलास के करीब में कच्छा दूद लिया है आप चाय तो उबलाव ले सकते हैं यह देखे हैं हमारा कडाई गरम है उसमें यह हम एक ग्लास कस्छा-दूद ला चाइचंच करेब में अब इसको दीडरी दीडरे चलाएंगे intrigued ऐख बाल आनेताख चलाएंगे isko ema Vocês को चलाते रहना है ताकि नीचे पकड़े यह बहुत जल्दी से और बहुत टेस्टी रस मणाई बनके तयार हो जाती है यह ब्रेट से बनती है तो इसको कोई पता भी नहीं कर सकता है कि इसमें छेना नहीं पड़ा हुआ है यह देखें हमारा दूद उगल के तयार हो चुका है अब इसको स्लो फ्लेम पे ही ऐसे धीरे धीरे पकने देंगे ताकि दूद थोड़ा सा हलका सा गाढ़ा हो जाए दूद में और गाढ़ा पन लाने के लिए हम एक इसमें इंग्रेडिंग डालेंगे तो चलिए उसकी तयारी कर लेते हैं यहां पर मैंने एक चमच के करीब में आटा लिया है उसमें हलका अलका पानी डाल करके उसका एक फाइन पेश्च तयार कर लेंगे यह थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके उसका एक पेश्च तयार करेंगे इसमें थोड़े भी लंस नहीं होना चाहिए ऐसा हमें प्रेश्ट त्यार करना है को थोड़ा भी लंस ना रहत है यह देखी हमारा पेश्ट रेडी हो चुका है इसको आप कुल्फि बना रहे हैं उसमें भी डाल सकते याधे से हमारा दूद्ध थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा अज आपको एसा कच्च का टेस्ट आएगा तो इसा बिल्कुल नहीं है इस दूद्ध के साथ पक जाता अंदि गाढ़ा हो यह दोड़ उब गया है अब हम इसको एड़ कर जींगे और इसलो फ्लेम पे इसको अच्छे से तुरंट चलाएंगे जब तक हमारा दूद दूबारा उबलने के लिए थैयार नहीं हो जाता है तब तक इसको चलाते रहेंगे थोड़ा भी इसको छोड़े नहीं नहीं तो इस इसलिए उबलने तक हमको इसे चलाते ही रहना है इसे हमारा दूर थोड़ा गाड़ा हो जाएगा देखिए हमारा दूर उबल चुका है अब इसमें हम केशर की जगा हल्दी का यूज करेंगे आधे चमच के करीमे आधा से भी थोड़ा सा कमी अगर आपके केश पास केशर है तो भी डाल सकते हैं लेकिन हल्दी डाल देंगे तो और भी अच्छा है और यहां पर कुछ कटे हुए ड्राइफुट्स लिए मैंने डाल दी है अब यह हम अंदर का भरने के लिए मैटर तयार करेंगे उसमें आधा चमच की करीब में हम खोया यूज करेंगे और कटा हुआ कटा वो ड्राइफुट्स था इन सब को मिक्स करेंगे यह जो ब्रेड के अंदर हम स्टफिंग डालेंगे उसके तैयारी करेंगे तो यहां स्टफिंग बनके रेडी है देखिए हमारा दूद में भी अच्छे से उभाला गया है और यहां पर हम एक चमच के करीब में चीनी स्टफिंग अब मैंने यहां पर तीन ब्रेड लिया है अगर आपके पास कुकी कटर है तो उससे कट कर लेजे नहीं तो कोई भी एक धककन से आप उसको गोलोल काट सकते हैं छोटा ही हमें लेना है यहां पर ब्रेड को अच्छे से बेल लेना है थोड़ सा फ्लेट कर लेना अब एक ब्रेड में हम तीन कट लगाएंगे अगर आप इससे छोटा लेंगे तो चार निकल रहेगा लेकिन इतना पर्फिक्ट है साइज एक ऐसे सारे ब्रेड से हम निकाल लेंगे और जो साइड का है आप उसको ब्रेड क्रम्स बनाने में ब्रेड बहा बनाने में भी यूज कर सकते हैं साइड वाला जो बचता है उसको ब्रेड फ्रंस मनाने में तो योज करते हूं अब हम यहां पर बीच में स्टॉफिंग डालते हैं थोड़ा थोड़ा लेकर के जाय और साइट साइट से दूध लगा करके एक दूसरा जो मैंने और उसको चिप का देंगे उस परे साइट में पर ले अच्छे से दूध लगा देंगे हैं अब दोनों हातों की हेल से इसको धबा करके उंगलियों से हल्का लका और दूद लगा करके उसको अच्छे से दबा-दबा करके उसको शिप्का देंगे ऐसे शिप्का देंगे उसको सारे विसलेंज को ऐसे कर लेंगे एक एक करके सारे हम ऐसे स्टफिंग डाल करके साइड साइड में दूद्ध लगा करके इसको शिपका लेंगे इंप बहुत ही इजली चीप पपग जाते हैं इनको बस perfect मातरा में दूद्ध लगा रहना चाहिए साइड साइड में हलका-लका सबी हम ब्रेड को ऐसे ही लगा लेंके तयार कर लेंगे अब जबी रस्मलाई सब करेंगे सबको तो किसी को भी पता नहीं चलेगा कि यह ब्रेड का बना हुआ है देखें हमारे सारे ब्रेड रेडी हो चुके हैं अब दूद भी बच गया है तो चलिए अब हम इसको डिस में डालते हैं एक ही करके हम ब्रेड के स्लाइसों को नीची रख देंगे अब हम चम्मच की हब से उसमें धीरी धीरी अपने जो दूद का बेटर मैंने रेडी किया था वह उसमें डाल देंगे वह ठंडा हो चुका है अब हम इसके में देए सारा दूद हम अब इसमें डाल देंगे उपर से हम ड्राइफूर्स डाल करके इसको सर्फ करेंगे इखाने में बहुत टेस्टी होता है हमारा रस्मलाई बनके रेडी है तो फ्रेंड्स अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ सेयर करें अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें यह देखिए हमारी रस्मलाई रेड़ी हो चुकी है तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए डिस्क के साथ तब तक के लिए आप इस डिस्क को बनाईए और अपने फ्रेंड्स और फ